हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? तो आज हम बात करने वाले हैं Loki Season 2 के बारे में। बता दें कि इस बार फिर से क्योस मचाने वाला है हमारा लोकी, और हाँ बहुत कुछ मचाने वाला है। इस ट्रेलर के अंदर हमें बहुत कुछ देखने को मिला है, चाहे वो फ्यूचर से लेके पास्ट तक का सीन हो या फिर लोकी का टाइम लैप्स हो, या फिर मतलब कि जो टाइमलाइन बिगड़ चुका है उसे ठीक करने की बात हो, या फिर जो विक्टर टाइमली जो नया कैंग का वेरिएंट है उससे निपटने का बात हो। मतलब इसके अंदर फुल ऑन मज़े तो आने ही वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं इसके अंदर हमें दिखाया क्या गया है। फर्स्ट शॉट से ही हम देखते हैं ओबी नाम का एक बंदा है जो कि रिपेयर एंड एडवांस टेक चला रहा है। एक्चुअल में ये जो सीन है वो टीवीए के अंदर का ही है, जहाँ मोर्बियस और लोकी को हम देखते हैं, जहाँ लोकी को हम टाइम स्लिपिंग करते हुए देखते हैं, जो कि एक्चुअल में वो अपने मर्जी से नहीं कर रहा है, बल्कि वो उसके साथ अपने आप हो रहा है और उसकी वजह से वो टाइम में आगे पीछे जा रहा है, और इसी टाइम में आगे पीछे जाने की वजह से ही ये सारा इंसिडेंट होने वाला है उसी के अराउंड। यहाँ जो मोबियस है एक्चुअल में वो लोकी के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं जानता है, जो कि हमने सीजन वन में देखा था। लोकी जो है वो मोबियस को अपने बारे में बताता होगा और कैंग के बारे में बताता होगा कि एक्चुअल में ही हू रिमेन कौन था, उसने ऐसे टीवीएफ क्यों बनाया है, और इसके बाद शायद मोबियस जो है वो लोकी की हेल्प करेगा इस टाइम स्लिपिंग से बचने के लिए। और हाँ, टाइम स्लिपिंग को आपने शायद ग्लिच करते हुए हमने लोकी को सीजन वन में भी देखा था, और हाँ Spiderman across the Spider verse के भी अंदर देखा था। आगे हम सीन बढ़ते हुए देखते हैं लोकी को, और हाँ यहाँ पे हम लोकी के दूसरे वेरिएंट को भी टाइम स्लिप करते हुए वहाँ पे पहुँचते हुए देखते भी हैं। जहाँ पे हम सीधे वॉल पे देखें तो वहाँ पे दिख रहा है कि टाइम जो है, टाइमलाइन जो है वो पूरी तरह से बिगड़ चुका है। इसके ऊपर आगे भी हम बात करेंगे, लेकिन हम आगे की सीन देखते हैं जो हिस्ट्री से ज़्यादा कनेक्टेड है। मतलब कि एक टाइम में बहुत पीछे जाने के बाद ये लोग कहीं जाते हैं और यहाँ पे हमें दिखता है एक्टर राफेल कैसल, जिसके बाद राफेल कैसल के साथ लोकी की फाइट भी होती है। और हाँ, एक्चुअल में ये बंदा कौन सा रोल प्ले करने वाला है वो भी हमें पता चल जाता है, जो कि एक्चुअल में है एक वेयरवुल्फ का, जो कि हम एक बोर्ड पे देखते भी हैं जहाँ पे लिखा हुआ है मैरी मी वेयरवुल्फ, जो कि एक्चुअल में इसका एक करेक्टर होगा। और हाँ, आगे एक मूवी भी लगी हुई है जिसका नाम है जेनियक। और हाँ, ये कॉमिक से उठाया गया है डायरेक्ट, क्योंकि जेनियक जो है एक्चुअल में एक सीरियल किलर था और यहाँ पे उसकी आत्मा जो है उसे पोजेस कर चुकी है इस हीरो को, जिसकी वजह से हम आगे देखते भी हैं कि उसे कि जो है वो टीवीए में पकड़ के ले आता है। आगे सीन देखते हैं जो कि टाइम जो है पूरी तरह से बिगड़ चुकी है। इसकी वजह से हम देखते हैं कि दुनिया जो है इनकर्जन में जा रही है, जहां हम सिल्वी का ये सीन देखते हैं। वही हम आगे सिल्वी का एक सीन देखते हैं जो कि एक्चुअल में बहुत सारे वॉच लगे हुए हैं और यहाँ पे वो किसी बंदे पे अटैक कर रही है, जो कि मेरे हिसाब से श्योरली विक्टर टाइमली है। हम आगे का सीन देखते हैं, यहाँ पे हम हंटर बी ट्वेंटी को भी देखते हैं। वही हम इस बंदे को भी देखते हैं जो कि एक्चुअल में स्टार्टिंग के सीन में टीवीए के लिए काम कर रहा था, और हो सकता है ये उस समय का सीन हो जब इसे पकड़ के लाया गया हो। वहीं सिल्वी को हम मैकडोनल्ड्स में काम करते हुए देखते हैं, जो कि शायद सिल्वी यहाँ पे छुप रही होगी ही हू रिमेन्स को मारने के बाद, लेकिन उसे पता चलेगा कि ही हू रिमेन्स के बाद जो है एक और खतरा आने वाला है, तो यहाँ से वो निकल के लोकी की हेल्प करेगी।
वहीं भी हम लोकी को सीन देखते हैं जहाँ पे टीवीए के अंदर टाइम कीपर्स की मूर्ति पे अपनी छड़ी चलाता है और वहाँ से निकलता है कैंग की फोटो। मतलब यहाँ पे वो टीवीए के बंदों को, मतलब कि मोबियस को समझा रहा होगा कि एक्चुअल में इस सब के पीछे कौन है। और हाँ, ये हो सकता है कि ये स्टार्टिंग का सीन होगा जहाँ पे लोकी जो है वो मोबियस को अपनी तरफ करना चाह रहा होगा और उसके बाद शायद ये पूरी सीरीज स्टार्ट होगी। वहीं भी हम आखिरी के सीन देखते हैं जहाँ पे बहुत बड़ा फाइट होने वाला है। एक्चुअल में ये जो पूरा सीक्वेंस होने वाला है ये टीवीए के बाहर होने वाला है, क्योंकि हम जानते ही हैं टीवी के अंदर लोकी जो है अपना पावर यूज़ नहीं कर पाता है। उसके अंदर हम सारे लोगों को कुछ गैजेट्स पे काम करते हुए देखते हैं और वहीं पे टीवी के लोग भी आते हैं जो लोकी से फाइट भी करता है। और यहाँ पे लोकी सिल भी जो है वो क्लासिक लोकी का पावर भी यूज़ करता है। दोनों अपने हाथ में हाथ मिला के वो पावर को इस्तेमाल करता है। वहीं पे हम कई सारे बोट्स भी देखते हैं जो हमें क्लियरली पता नहीं चलता है एक्चुअल में ये बोट्स यहाँ पे आए क्यों, लेकिन हाँ लास्ट के पास शॉट्स में हम देखते हैं कि उसी बोट्स के इस्तेमाल से लोकी को नदी में तैरते हुए देखते हैं। क्योंकि इतना कुछ चल रहा है कि भाई क्या बताऊं, फर्स्ट सीजन के अंदर भी कुछ ऐसा ही कियोस्क मचा था और I hope इसके अंदर भी हमें वो लेवल का मज़ा देने वाले हैं मार्वल। वहीं पर हम एक सीन देखते हैं जहाँ पे मोबियस जो है वो टाइमलाइन को ठीक करने जा रहा है। एक्चुअल में ये वही सीन है जो कि हमने स्क्रीन पे देखा था। और हाँ, क्या ये टीवीए के अंदर ही है और इससे क्या कुछ होने वाला है वो तो जब ये सीरीज आएगी तभी पता चलेगा। तो ओवरऑल मुझे ये ट्रेलर बहुत अच्छा लगा है। थोड़ा सा भी अंदाजा नहीं लगा सकते हो कि प्रॉपर पूरी कहानी जाने कहाँ वाली है, जो कि लिटरली बहुत ही औसम है। और हाँ, I hope कि ये सीरीज फुल ऑन मजा दे, क्योंकि भाई मुझे लगता है कि मार्वल की जितनी भी सीरीज आ रही है उसमें सबसे टॉप लेवल पे यदि कोई है तो वो लोकी का सीरीज ही है। और हाँ, सीजन टू भी उतने ही मजे दिलाएंगे। आपको कैसा लगा ये ट्रेलर नीचे कमेंट करके जरूर बताना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।